तो राजस्थान के प्रमुख ऐतिहासिक स्रोत के अंतर्गत बहुत ही इंपॉर्टेंट एक अभिलेख है, एक शिलालेख है। बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। जितने भी हमने पढ़े हैं उसमें तो लगभग दो दो चार और भी थे पहले भी, लेकिन ये वो ये भी उसमें एक इम्पोर्टेंट रखता है। नाम है बिजोलिया का शिलालेख। सबसे पहले समय की अगर हम बात करें तो इसका जो समय है या ये जो मिला है ये पाँच फरवरी ग्यारह सौ सत्तर ईस्वी, ठीक है ना। ओके, पाँच फरवरी ग्यारह सौ सत्तर ईस्वी यह लेख बिजोलिया के पार्श्वनाथ मंदिर, बिजोलिया पार्श्वनाथ मंदिर से मिला है। पार्श्वनाथ मंदिर से मिला है। कहाँ मिला है? पार्श्वनाथ मंदिर से मिला है। पार्श्वनाथ का मंदिर कहाँ है? अपने ये है भीलवाड़ा में। जी हाँ साथियों, ये है भीलवाड़ा में। उत्कीर्ण यह लेख मूलतः एक दिगंबर लेख है जिसको दिगंबरी जैन श्रावक लोलार्क ने मंदिर और कुंड निर्माण की स्मृति में लगाया था। किसने लगाया था इसे भाई साहब? तो इसे इसे लगाया था दिगंबरी जैन एक अच्छा श्रावक लोलार्क, उस, उसने लगवाया था। इसमें सांबर और अजमेर के चौहान वंशावली सूचित है, उनकी उपलब्धि अच्छी जानकारी मिलती है। कहने का मतलब इसमें किसकी जानकारी मिलती है? चौहानों की जानकारी मिलती है। चौहानों की कौन सी शाखा? सांबर वाली और दूसरी है अजमेर वाली, दोनों की शाखाओं का इसमें वर्णन मिलता है। इसमें चौहानों को वस्त्र गौर ब्राह्मण बताया गया है। बहुत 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 इंपॉर्टेंट। क्या है? चौहानों को बिजोलिया शिलालेख में क्या बताया गया है? वत्स गोत्र के ब्राह्मण बताया गया है। या चौहानों को वत्स गोत्र के ब्राह्मण किसमें बताया गया है? बिजोलिया शिलालेख में बताया गया है। इसमें चौहानों को काम क्या बताया गया है? वत्स गोत्र ब्राह्मण, वत्स गोत्र ब्राह्मण इसमें बताया गया है चौहानों को। इससे ज्ञात होता है कि विग्रहराज चतुर्थ ने दिल्ली को अपने अधीन किया था। इसमें बिजोलिया के आसपास के पठारी बाग को उत्तर माद्री कहा जाता है, जिसे आज भी हम ऊपर माल कहते हैं। उस समय दिए जाने वाले भूमि अनुदान को डोहली की संख्या दी जाती थी। एक एक चीज इंपॉर्टेंट देखिए इसकी। मेवाड़ के पूर्वी भाग में बहने वाली वाली कुटिला नदी का उल्लेख है, ठीक है ना। सबसे पहले कहाँ से मिला है साथियों? बिजोलिया पार्श्वनाथ मंदिर बिजोलिया भीलवाड़ा से मिला है। पाँच फरवरी ग्यारह सौ सत्तर का है, ठीक है ना। दिगंबरी जैन श्रावक लोलार्क ने जो है इसे लगवाया था। सांबर के चौहानों की जानकारी मिलती है। चौहानों को वस्त्र गोत्र ब्राह्मण बताया गया है, ठीक है ना। इसमें बिजोलिया के आसपास का पठारी भाग उसे उत्तर माद्री कहा कहा गया था, आज हम ऊपरमाल कहते हैं। इसमें उस समय जो भूमि अनुदान में देते थे उसे डोहली की संख्या दी जाती थी, ठीक है ना। मेवाड़ के पूर्वी भाग में बहने वाली कुटिला नदी का उल्लेख इसमें है, है ना। कितनी जानकारी मिलती देखिए। इसके अलावा ग्राम समूह की बड़ी इकाई के लिए प्रतिगण का प्रयोग किया जाता था। गांव तथा प्रतिगण अधिकारी को महत्तम तथा पारिग्रही आदि नामों से जाना जाता था। कितनी अच्छी अच्छी बातें देखिए इसमें। इसके अलावा हम इंपॉर्टेंट बहुत कुछ देखने वाले हैं इसमें।
अब इसमें क्या है कि आज हम कई सारी ऐसी चीज़ें हैं जिनको जो है हम उपनाम से जानते हैं। स्थान है राजस्थान में से, अगर उन स्थानों के जो प्राचीन नाम मिलते हैं ना साथियों, जिसे हम किसको क्या कहते हैं कि जाबालीपुर को जालोर कहते हैं, जालोर को जाबोलीपुर, नडोल को नाडोल, ये भी जानकारी जितने भी हम प्राचीन नाम लेते हैं स्थानों के, जितने भी मेदपाट मेवाड़ ये वाले, इनकी जानकारी ये है कहाँ इसकी जानकारी? तो ये है बिजौलिया शिलालेख में साथियों, ठीक है। बिजौलिया शिलालेख में अलग अलग स्थानों के अलग अलग नाम बताए गए हैं। अगर हम बात करें तो सबसे पहले देखिए जैसे जाबालीपुर, ठीक है ना, जालोर के लिए मिलता है, तो ये किसमें मिलता है? बिजौलिया शिलालेख में मिलता है। जाबालीपुर जालोर के लिए मिलता है। नड्डुल किससे कहा जाता है? नड्डुल नाडोल को कहा गया, बिजौलिया शिलालेख में कहा गया। इसके अलावा शाकंभरी किसे कहा जाता है? सांबर को कहा जाता है। दिल्ली का किसे कहा जाता है? दिल्ली को कहा जाता है। श्रीमाल किसे कहा जाता है? भीनमाल सांचौर को कहा जाता है। मंडलकर किसे कहा जाता है? मांडलकर भीलवाड़ा को कहा जाता है। विंध्यावली किसे कहा जाता है? विंध्यावली बिजोलिया भीलवाड़ा को जाता है। नागहरत किसे कहा जाता है? ये नागदा जो अपने उदयपुर में है उसे कहा जाता था। ये नहीं है जितने भी क्षेत्रों के प्राचीन नाम है ना, वर्तमान में जो भी स्थान है उनके जो प्राचीन नाम मिलते हैं वो इसी लेख में मिलते हैं, बिजोलिया के शिलालेख में, ठीक है। यह शिलालेख चौहान शासक सोमेश्वर के समय का है। अब सोमेश्वर कौन है? पीसी थर्ड पृथ्वीराज चौहान तृतीय के पिताजी है, है ना, उनके समय का है। चौहान वंशों की बात करें तो रचयिता की अगर हम बात करें कि इसके रचयिता कौन है तो बीज गुण है ना, यानी कि गुणभद्र इसके रचयिता हैं, है ना। कायस्थ केशव ने इसे लिखा था और नानिंग के पुत्र गोविंद ने इसे उत्कीर्ण किया था। ओके, इसमें उल्लेख है कि चौहानों के मूल पुरुष वासुदेव चौहान चौहान, जो वासुदेव चौहान है हमारे शाकंभरी के चौहान, पाँच सौ इक्यावन ईस्वी के लगभग शाकंभरी राज्य की स्थापना की एवं सांभर झील बनवाई थी। वासुदेव ने अहिछत्रपुर को अपनी राजधानी बनाया था। ओके, शाकंभरी के जो वासुदेव है उन्होंने सांभर झील बनवाई। अच्छा, किसने बनवाई सांभर झील? वासुदेव ने। कौन थे? शाकंभरी के चौहान थे। कब बनवाई? पाँच सौ इक्यावन ईस्वी में। वहाँ पर चौहान राज्य की स्थापना की, मूल कहा जाता है, है ना। और वासुदेव ने अहिछत्रपुर को, यानी जो अभी नागौर में है, उसे अपनी राजधानी बनाई। ये सारी किसान की जानकारी हमने बिजोलिया शिलालेख में से ही मिलती है। बहुत इंपॉर्टेंट था, बहुत इंपॉर्टेंट है बिजोलिया शिलालेख, इसीलिए ठीक है। सारे प्राचीन नाम मिलना, ये सारी जानकारी कहाँ से मिलती है? बिजोलिया शिलालेख से मिलती है। ओके, ठीक है।